नमस्कार, मैं सुयश, स्वागत है आपका Mahua Khabar की खास पेशकश में Neta Ji Ka Kahnama. चुनाव का दौर जारी है और नेताओं की जुबान उन पर ही भारी है। चुनाव का दौर जब चल रहा है तो अलग-अलग नेता अलग-अलग राज्य में जाकर के अपना भाषण दे रहे हैं। जैसे उत्तर प्रदेश में एक तरफ अखिलेश यादव हैं तो दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ हैं। एक तरफ कटेंगे तो बटेंगे तो दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ जी की अंग्रेजी का मजाक उड़ाया जा रहा है। अखिलेश यादव का कहना है कि योगी आदित्यनाथ को अंग्रेजी नहीं आती है, एच पी डी ए क्यों जोड़ दिया भैया, हमारा तो नारा था पी डी ए, पिछड़ा दलित आदिवासी, उसमें हमने औरत भी जोड़ दिया था, लेकिन एच पी डी ए कैसा जोड़ रहे हैं, इनको अंग्रेजी नहीं आती है। ये इधर चल रहा है उत्तर प्रदेश में। चलते हैं थोड़ा झारखंड की तरफ और महाराष्ट्र की तरफ। महाराष्ट्र में भी अपने तरीके से नरेंद्र मोदी कांग्रेस के ऊपर हमलावर हैं, कह रहे हैं कि भैया जवाहरलाल नेहरू से लेकर के कांग्रेस के अब तक जो राहुल गांधी हैं, नेता विपक्ष लोकसभा में बने हुए हैं, इन सभी लोगों का इससे देश में समाज को बांटना ही एक काम है, उसके अलावा ये लोग कोई काम करते नहीं हैं। आपको याद रखना होगा वोट डालने से पहले कि जब वोट डालने के लिए जाइए तो सोच लीजिएगा कि ये लोग किस तरीके से बंटवारे की राजनीति करते हैं। नरेंद्र मोदी भी दोहरा रहे हैं, अगर बटेंगे तो कटेंगे, एक हैं तो सेफ हैं। ये अपनी तरीके से चल रही है। लेकिन हमारे देश के गृह मंत्री जी जब झारखंड पहुंचे तो झारखंड में उन्होंने सभा को संबोधित किया। सभा को संबोधित करने के दौरान मैंने बोला ना कि मैं पकड़ लेता हूं नेताजी के कहनामे में, और हम मेहनत करते हैं, टीम है, टीम मेहनत जब करती है तो चीजें पकड़ा जाती हैं। जब वे भाषण दे रहे थे तो भाषण देने के दौरान उन्होंने कुछ बातों का जिक्र किया। क्या बातें थी वो? बातें ये थी कि उन्होंने पेपर लीक का जिक्र कर दिया, कहा कि झारखंड में तमाम तमाम प्रकार के पेपर लीक हुए हैं। जरा इसको पहले सुन तो लीजिए।
भाइयों बहनों, ये जेएमएम कांग्रेस की सरकार ने युवाओं के साथ खिलवाड़ किया। जेएससी क्लास 11 गणित का पेपर लीक हुआ, जेएसएससी डिप्लोमा का पेपर लीक हुआ, जेएसएससी लैब असिस्टेंट का पेपर लीक हुआ, नगर पालिका की नौकरियों का पेपर लीक हुआ, ग्रेजुएट लेवल के लोगों की परीक्षा का पेपर लीक हुआ और इस लोग पेपर लीक कर कर भ्रष्टाचार करते रहे। वो समझते हैं।
सुना आप लोगों ने, लंबे समय से लेकर के अब तक इस देश में एक राज्य है झारखंड, झारखंड में एक सरकार है जेएमएम, और जेएमएम से ही मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन। बीच में अभी कुछ समय के लिए हट गए थे, चंपई सोरेन आ गए थे, लेकिन चंपई सोरेन आजकल बीजेपी की गोद में। और जो हेमंत सोरेन की सरकार है उनको लगता है कि वो डूबती हुई पार्टी का सहारा लेकर के, अर्थात कांग्रेस के ऊपर भी हमला कर रहे थे, और उन्होंने फिर झारखंड में हुए पेपर लीक को गिनाना शुरू कर दिया। आपने ध्यान दिया होगा कि उन्होंने कहा कि पूरी की पूरी सरकार भ्रष्टाचार में लिप्त है, इसीलिए ये सारी चीजें होती चली आती हैं। तो मैंने शुरुआत में ही कहा ना कि चुनाव का दौर जारी है और नेताओं की अपनी ही जुबान उनके ऊपर भारी है।
ये जब बात वो बोल रहे थे तो वो शायद भूल गए कि उत्तर प्रदेश भी इस देश में एक राज्य है जहां पर इस देश के तमाम छात्र सड़कों पर समय समय पर उतर करके प्रदर्शन करते रहे। किस बात के लिए करते रहे? पेपर लीक को लेकर के करते रहे। हालांकि उन्होंने ये कहा कि भ्रष्टाचार इस देश में इतना ज्यादा है, इतना ज्यादा इस देश राज्य में झारखंड में भ्रष्टाचार है जिसके चलते पेपर लीक हो रहे हैं। तो इसका मतलब है कि उन्होंने खुद इस बात को स्वीकार लिया कि उत्तर प्रदेश में भी उनकी सरकार है भारतीय जनता पार्टी की, योगी आदित्यनाथ जी हैं मुख्यमंत्री और उनके नेतृत्व में जो सरकार चलाई जा रही है वो भ्रष्ट है। इसका अर्थ तो यही निकलता है कि भैया एक तरफ तो झारखंड में जब जेएमएम की सरकार इतनी भ्रष्ट है और पेपर लीक हो रहा है, अगर ऐसा इस देश के गृह मंत्री जी जिक्र कर रहे हैं तो वही सेम चीज तो लागू उत्तर प्रदेश में भी हो जाती है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी आपकी सरकार है, आप ही के पार्टी के एक मुख्यमंत्री हैं, नाम है उनका योगी आदित्यनाथ, असली नाम है उनका अजय सिंह बिष्ट जी। और उसके बाद क्या कहते हैं? कहते हैं कि हमारी सरकार में हर चीज के लिए सहूलियत है, लेकिन कांग्रेस की सरकार बांटने का काम करती है। ठीक है, मान लिया। जेएमएम की सरकार गलत तरीके से काम कर रही है, भ्रष्ट है, मैंने मान लिया। लेकिन जब मैं आपके सामने आ रहा था ये सारी बातें बताने के लिए, तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा रिसर्च कर लिया जाए। मैंने ज्यादा पेपर तो नहीं निकाले हैं, लेकिन कुछ पेपर के आंकड़े निकालने की कोशिश की। मैं जानने की कोशिश कर रहा था कि क्या भैया 2017 में जब सरकार बनती है बीजेपी की, और उसके बाद उस समय तो खींचातानी चल रही थी कि मनोज सिन्हा बनेंगे कि योगी आदित्यनाथ बनेंगे। अब मनोज सिन्हा जी को इतना आश्वस्त कर दिया गया था, बेचारे गंगा घाट पे पहुंच करके आरती आरती करने लगे। हम लोगों ने भी उनको बधाई देना शुरू कर दिया था, जितने लोग उनको जानते थे वो सब भी उनको बधाई देना शुरू कर दिए। लेकिन बाद में मालूम जाकर के चला कि योगी आदित्यनाथ होंगे उत्तर प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री, 2017 में बन जाते हैं। 2017 में जब ये बने तो उसके बाद लगातार इस देश में पेपर लीक होते चले गए और कई एक ऐसे पहलू निकल करके सामने आए जिसके ऊपर ना तो अभी तक ठीक तरीके से जांच हुई है, केवल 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 जुर्म हो चुका है, जांच चल रही है। इस देश का मुख्य राष्ट्रीय खेल जितना हॉकी नहीं खेला जाता है उतना उससे ज्यादा इस देश में जुर्म होता है, फिर जांच होता है। कौन से वो पेपर हैं जो उत्तर प्रदेश की सरकार अर्थात भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में लीक हुए? 23 अगस्त 2017 को सब इंस्पेक्टर का पेपर लीक हुआ। फरवरी 2018 में यूपीपीसीएल पावर कॉर्पोरेशन जेई का पेपर लीक हो गया। अप्रैल 2018 में यूपी पुलिस का पेपर लीक हुआ। जुलाई 2018 में अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड का पेपर लीक हो गया। अगस्त 2018 में स्वास्थ्य विभाग प्रोन्नति का पेपर लीक हुआ। सितंबर 2018 में नुलूप ऑपरेटर पेपर लीक हुआ। 41,520 सिपाही भर्ती का पेपर लीक हुआ। जुलाई 2020 में 59,000 शिक्षकों का पेपर लीक हुआ।
और आपको याद होगा कि यही उनसठ हजार जो शिक्षक हैं वो एक समय में, अभी तक कुछ समय के पहले लखनऊ में बैठ करके प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन इनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही थी। प्रदर्शन से मुझे एक बात और याद आ रही है, अभी लेकर के आऊंगा, लेकिन ये तो जान लीजिए कि कितने पेपर बीजेपी के शासनकाल में लीक हुए। अगस्त 2021 में बीएड प्रवेश परीक्षा लीक हुई, अगस्त 2021 में पीईटी का पेपर लीक होता है, अक्टूबर 2021 में सहायता प्राप्त स्कूल शिक्षक प्रधानाचार्य का पेपर लीक हो जाता है, दिसंबर 2021 में यूपी टेट का पेपर लीक होता है, एनडीए का पेपर लीक होता है, एसएससी का पेपर लीक होता है, यूपी पुलिस पेपर लीक हो जाता है अभी कुछ समय पहले ही, अधीनस्थ आयोग पेपर नहीं कराया, निरस्त कर दिया गया था उस पेपर को ही। जिस तरीके से अमित शाह जी ने इस बात का जिक्र किया कि जेएमएम की सरकार भ्रष्ट है और उनके सरकार में इतने सारे पेपर लीक हो रहे हैं, युवाओं की जिंदगी के साथ खिलवाड़ हो रहा है, तो उत्तर प्रदेश में क्या हो रहा था अभी तो याद होगा ना आप लोगों को कि किस तरीके से उत्तर प्रदेश में अभी 24 घंटे पुरानी खबर है कि इस देश के तमाम छात्र तमाम कोनों से, खासकर उत्तर प्रदेश में जो रह करके तैयारी कर रहे हैं, नाम है जगह का प्रयागराज, जो पहले इलाहाबाद हुआ करता था, ये दिल बर्बाद करके इसमें तुम क्यों आबाद रहते हो, कोई कल कह रहा था कि तुम इलाहाबाद रहते हो, ये कैसी शोहरतें मुझको अता कर दी मेरे मौला, मैं सब कुछ भूल जाता हूं मगर तुम याद रहते हो। कुमार विश्वास जी की इस लाइन को आप याद करिए तो आपको मालूम चलेगा कि आखिर में हुआ क्या। हुआ क्या कि पहले प्रयागराज नहीं था, पहले था वो इलाहाबाद, नाम बदला गया इलाहाबाद से प्रयागराज। बताया जाने लगा कि प्रयागराज जब हमने कर दिया है तो सारी चीजें भी ठीक हो जाएंगी। हालांकि सरकार लेकर के हाई कोर्ट के पास भी गई, कही भैया इलाहाबाद हाई कोर्ट का नाम बदल दीजिए, कर दीजिए प्रयागराज। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा भैया आप अपना शहर का नाम बदल सकते हैं, लेकिन ये हमारा कोर्ट है, ये हमारा दायरा है, हम इसका नाम कब बदलेंगे, क्यों बदलेंगे, किस लिए नहीं बदलेंगे, कब बदलना चाहते हैं या नहीं बदलना चाहते हैं, ये हम निर्भर करता है, हमारे ऊपर निर्भर करता है, ये हम बताएंगे कि होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। मैंने आपको बताया कि उत्तर प्रदेश में कितने सारे पेपर लीक हुए, बताया, लेकिन अभी पिछले 24 घंटे 48 घंटे से उत्तर प्रदेश के एक जिले में जिसका नाम प्रयागराज है, वहां पे छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं, हजारों की संख्या में छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं। हमने वहां पर महुआ टीम की तरफ से हमने वहां पर कुछ छात्रों से बात भी की, जानने की भी कोशिश की कि आखिर में जिस नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया की वो मांग कर रहे हैं, एक तरफ उसका विरोध भी कर रहे हैं, वो आखिर में क्या है। पेपर दो पालियों में कराई जानी है, हालांकि इसका यही विरोध हो रहा है कि दो पालियों में क्यों, नहीं पता है कि आगे चल करके किस फॉर्मूले के ऊपर इसकी जांच की जाएगी, किन छात्रों का चयन किया जाएगा। छात्रों का कहना है कि हम चाहते हैं कि एक ही दिन में केवल पेपर कराए जाएं।
अभी इस समय का हाल यह है कि अभी पेपर कराए जाने के लिए तारीखों का ऐलान हुआ है, एडमिट कार्ड बाहर आ गए हैं, अगले महीने परीक्षा है और इस देश के तमाम छात्र उत्तर प्रदेश के खास तौर पर इलाहाबाद की सड़कों पर हैं। ये छात्र कौन है आपको पहचानना होगा। ये वही छात्र होंगे शायद मेरे हिसाब से जो एक समय में नारा लगाते थे, अगर उत्तर प्रदेश में रहना है तो योगी योगी कहना है। ये वही छात्र हो सकता है मेरे हिसाब से हो कि अगर उत्तर प्रदेश में रहना है तो मोदी मोदी कहना है, हो सकता है। ये वही छात्र हो सकते हैं कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, यूपी में फिर से हम भगवा लहराएंगे, गाना भी गाया गया था। ये वही छात्र हो सकते हैं। लेकिन किनारे हटते हैं इन सब चीजों से। जिस तरीके से प्रदर्शन किया जा रहा था, शांतिपूर्ण प्रदर्शन, कुछ छात्रों पर लाठी चार्ज की गई। जिस देश में बुलडोजर नीति को स्वीकार कर लिया गया हो उस देश में लाठी चार्ज अगर छात्र पे हुई तो कोई बड़ी बात नहीं है, स्वीकार कर लीजिए ना, क्या जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा भी कि भैया जिस तरीके से आप बुलडोजर न्याय चाहते हैं वो जो हो रहा है वो ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी कौन सुनने के लिए आ रहा है? क्या आपने पढ़ा कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था? नहीं पढ़ा होगा, मैं आने वाले समय में आपको बता दूंगा कि क्या कहा था। लेकिन फिर लौट आते हैं प्रयागराज में। किसी एक छात्र के हाथ में मुझे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, योगी आदित्यनाथ या फिर बीजेपी के किसी नेताओं के हाथ से या पैम्पलेट बने हुए नहीं दिखाई दिए। क्यों नहीं? इन सभी छात्र नेताओं के हाथ में आपको दिखाई दे रहे होंगे जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, एक तरफ गांधी जी दिखाई दे रहे होंगे। ये कौन लोग हैं जो सड़क पर उतर करके प्रदर्शन कर रहे हैं? ये वो लोग हैं, ये छात्र हैं जो केवल एक समय का खाना खाते हैं। मेरी बात मानिए, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में जाकर के आप देख सकते हैं कि किस तरीके से वहां पर छात्र जीते हैं। टूटी दीवारें हैं, पंखे ठीक से काम नहीं करते हैं, पानी ठीक से नहीं होता है पीने को, लेकिन वे फिर से पीते हैं। वॉशरूम्स अच्छे नहीं है। कहा जाता है कि पहले शौचालय फिर देवालय, हमारे नॉन बायोलॉजिकल जी कहते हैं, लेकिन शौचालय की भी हालत उतनी ठीक नहीं होती है। मैं प्रयागराज के इलाहाबाद विश्वविद्यालय की बात कर रहा हूं, जी हां बिल्कुल। और आप जाकर के देखिए कितने गरीब घर से वहां पर छात्र आकर के सस्ती विद्या पाने की कोशिश करते हैं, सोचते हैं कि वे मेहनत करेंगे, आगे चल करके कहीं अधिकारी बन जाएंगे तो उनका जिंदगी सफल हो जाएगा। और यह भी हो सकता है कि जब शादी हो तो मोटी रकम भी मिलेगी भैया दहेज में। दहेज की बात की बाद में करेंगे, लेकिन ये वही छात्र हैं जिनके माथे पर पसीना है, जो नून रोटी खाते हैं और जिंदगी अपनी सादगी से बिताते हैं। लेकिन इन छात्रों को आज सड़क पर उतरना पड़ा, क्यों? क्या इस बात का जवाब गृह मंत्री जी दे सकते हैं? एक तरफ एक राज्य में चुनाव चल रहा है तो उसमें भ्रष्टाचार के आरोप में आपने लंबे समय से आ रहे पेपर लीक को गिना दिया, लेकिन क्या आपने बोलने के दौरान इस बात को याद किया कि आपके दौरान ही आपके शासनकाल में इतने सारे पेपर लीक हुए? क्या आपने उसके ऊपर कुछ सख्त नियम बनाने की कोशिश की? हालांकि नियम बनाए गए हैं, लेकिन फिर अभी सुन लीजिए, बड़ी सावधानी के साथ और विश्वास के साथ ये मैं कह रहा हूं ऐसा नियम बना देने से कुछ होता नहीं है। नियम तो इस देश में है यह भी कि कानून इस बात की गवाही दे देता है, हमें प्रमाणित भी करता है कि अगर किसी ने हत्या की हो तो 302 के मुकदमे चलाए जाएंगे, सिद्ध हो जाएगा तो फांसी पे चढ़ा जाए या तो आजीवन कारावास। 302 तो अब बदल चुका है, वो पहले आईपीसी और सीआरपीसी वाले में होता था, लेकिन अब तो अधिनियम भी बदल गए हैं। उसकी संख्या मुझे याद नहीं है, उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूं। लेकिन बनाए तो नियम है ना, लेकिन नियम का पालन होता है। हत्याएं भी इस देश में हो रही हैं, ना जाने किसको आखिरी बार कब फांसी दी गई थी, लेकिन फिर भी सारी प्रक्रिया चलती रहती है। नियम कानून बना देने से ज्यादा कुछ फर्क नहीं आता। फर्क आता है कि राजनीति कैसी चल रही है, फर्क आता है कि इंप्लीमेंटेशन कैसा हो रहा है। जो भी आप कराना चाहें कराइए, अपने अपने तरीके से सब चलता है, चलता है, सब संगासी है। सब चंगासी में मुझे याद आया, देश के गृह मंत्री जी जब भाषण दे रहे थे तो उन्होंने कहा कि अभी हाल ही में झारखंड में हुए चुनाव में कांग्रेस हार गई और कांग्रेस जम्मू कश्मीर में भी हार गई। ये बात मुझे समझ में नहीं आई, पहले जरा सुनिए कि कह क्या रहे हैं।
और हेमंत बाबू को लगता है कि हम कांग्रेस की गोदी में बैठ गए, बच जाएंगे। अरे हेमंत बाबू, आप तो डूबती हुई नैया में बैठे हो जिसमें एक नहीं अनेक छेद है, अनेक छेद है। अभी अभी झारखंड में चुनाव हुआ, कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया। जम्मू कश्मीर में चुनाव हुआ, कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया।
सुना आप लोगों ने किस तरीके से कि उन्होंने कहा कि झारखंड में भी हाल ही हाल ही में चुनाव हुए हैं, झारखंड में कांग्रेस हार गई। झारखंड में नहीं हुए थे चुनाव, हरियाणा में हुए थे और हरियाणा में कांग्रेस हार गई है। लेकिन मैं जब भाषण सुन रहा था तो ये मेरे सबसे आया आया लेकिन आप तो गृह मंत्री हैं ना जी, तो आप जिस संवैधानिक पद पर हैं और जब आप खड़े होकर के भाषण दे रहे हैं तो इतनी बड़ी गलती कैसे हो सकती है? जिस राज्य में अभी चुनाव होने वाले हैं, आप जिस राज्य में खड़े होकर के उस राज्य के चुनाव जीतने के लिए आप प्रचार कर रहे हैं, उसी के राज्य के लिए आप बोल रहे हैं कि चुनाव हुए थे और कांग्रेस हार गई। हालांकि ये भी मानते हैं कि चलिए कश्मीर का आपने नाम लिया, वो तो सही लिया, कश्मीर तो जरूर कांग्रेस हारी और हरियाणा तो हारी ही हारी। जलेबी इनको खिलाई जाए, जैसी जलेबी खिलाएंगे वैसे चलेगा। हालांकि जलेबी तो भैया हिमाचल प्रदेश की भी बहुत प्रसिद्ध है, लेकिन क्या करिएगा जलेबी खा करके, हिमाचल प्रदेश में तो समोसे पर राड़ चल रही है। कितना ज्यादा samosa खाया जाता है हिमाचल में मुझे नहीं पता, लेकिन हमारे मुख्यमंत्री जी हिमाचल प्रदेश की कांग्रेस की सरकार है और सुखविंदर सिंह सुक्खू जी मुख्यमंत्री हैं, महान है, महान। इस उनके राज्य में उनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है राज्य की, उसके ऊपर चर्चा नहीं करनी है। शिक्षा कितनी दी जा रही है उसके ऊपर चर्चा नहीं करनी है। क्या दूर दराज पहाड़ों के इलाके में शिक्षा पहुंच पा रही है, सच्ची शिक्षा, अच्छी शिक्षा, सस्ती शिक्षा पहुंच पा रही है, माफ कीजिएगा, इसके बारे में बात नहीं करनी है।
लेकिन बात किसमें करनी है? बात करनी है कि भैया हमारा प्रोग्राम था, एक प्रोग्राम में मुख्यमंत्री जी पहुंचे थे, उनके लिए डिब्बे का samosa मंगाया गया था। जब samosa मुख्यमंत्री जी के खाने की बारी आई तो भैया मालूम चला कि samosa ही कुछ पुलिस वालों ने खा लिया चाय के साथ। अब खा लिया चाय के साथ तो चलता है इस देश में। जब जब हमारे देश के प्रधानमंत्री जी चाय एक समय में बेचते थे और हमारे और आपकी सुरक्षा में खड़े हुए पुलिसकर्मियों ने samosa अगर खा ही लिया, samosa अगर गायब ही हो गया मान लेते हैं, तो इसमें सीआईडी जांच बैठाने की क्या जरूरत थी जी? इसमें सीआईडी जांच अगर नहीं भी बैठाई गई तो जांच भी बैठाने की क्या जरूरत थी जी? इस देश में एक राज्य हिमाचल प्रदेश है, हर वक्त वहां पर आपदाएं घिरी रहती हैं। कभी मौसम के थ्रू आपदा आती है तो कभी किसी के जरिए आती है। कई बार आप कहते हुए खुद नजर आते हैं कि भैया हिमाचल प्रदेश की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, तो कभी कहते हैं कि ठीक है। ठीक तरीके से तनख्वाह समय पे मिल रही है कि नहीं मिल रही कर्मचारियों को, वो देखने का काम भी आपका है। अच्छी शिक्षा, अच्छा स्वास्थ्य देखने का काम आपका है, और इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा हो ये देखने का काम आपका है। क्लाइमेट चेंज लगातार वहां पर हो रहे हैं, किस तरीके से आपको काम करना चाहिए वो काम भी देखने का आपका है। लेकिन नहीं, आप कार्यक्रम में पहुंचते हैं, samosa चोरी हो जाता है, तो इसके लिए आप इस देश में सीआईडी जांच बैठवा सकते हैं। और अधिकारी महान है इस देश के अधिकारी। अब देखिए जो प्रदर्शन कर रहे हैं छात्र उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में, तो ये सब पढ़ाई वढ़ाई करके सब जाते हैं, सब यही सब अधिकारी बनते हैं। और अधिकारी बनने के बाद शासन के सामने आपको सर झुका के खड़े रहना पड़ता है। अब वो अधिकारी भी सोच रहा होगा कि जिसने हमको जिम्मेदारी ये दी है, मैं क्या करूं, जिम्मेदारी तो निभाना है, नहीं निभाऊंगा या तो ट्रांसफर हो जाएगा या तो फिर कुछ दिन के लिए सस्पेंड कर दिए जाएंगे। सस्पेंशन से वैसे डरवाया मत करिए अपने आप को, सस्पेंशन चलता रहता है, लेकिन फिर भी सस्पेंशन अगर लग जाता है तो वो माना जाता है कि भैया छवि के लिए अच्छा होता नहीं है। नब्बे दिन का सस्पेंशन है, आधी सैलरी मिलती है, जांच आंच होती है, फिर वापस आप नौकरी पर आ जाते हैं सर उठा करके और बाकी काम करने लगते हैं। यही छात्र जो विरोध कर रहे हैं ये भी यही काम करेंगे, कुछ फर्क नहीं है, लेकिन छात्र हैं तो उनकी बात उठाने का हक हमारे पास है तो हम उठाते हैं, अधिकार है हमारे पास तो उठाते हैं, हम पत्रकारिता करते हैं तो हम उनकी बात को समझते हैं, उनकी तकलीफ को समझते हैं, इसलिए हम उठाते हैं। इन सबसे हट करके, इन सबसे हट करके क्या स्वास्थ्य की सारी समस्याएं हिमाचल प्रदेश में ठीक हो गई हैं? मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी, आप ही के राज्य से एक खबर बाहर आई है जहां पर जहां पर हजारों हजार व्यक्ति, हजारों हजार, जहां पर हजारों हजार व्यक्ति एचआईवी एड्स पॉजिटिव पाए गए हैं। ये सितंबर तक का आंकड़ा है, जनवरी से लेकर अभी तक का। ये मेरे आंकड़े नहीं हैं, आप ही के राज्य के आंकड़े निकाले गए हैं। और अभी पिछले एक महीने के अंदर अंदर नए जो आंकड़े बाहर आए हैं उसमें से 450 ऐसे नए केस हैं जहां पर एचआईवी एड्स पॉजिटिव पाए गए हैं। अब बताया यह जा रहा है कि जो ये एचआईवी एड्स पॉजिटिव पाए गए हैं, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, ये नशीली पदार्थ के जरिए लिए हैं। दरअसल जो कुछ लोग नशा करते हैं, आप पंजाब रीजन में जाकर के देख सकते हैं, तो कुछ नशे सूखे नशे होते हैं, जैसे गांजा हो गया, ऐसे ही ले लिया जाता है, जैसे ड्रग्स हो गया, नाक से ही खींच लिया जाता है। लेकिन कुछ ऐसे नशे होते हैं जो सिरिंज के जरिए लिए जाते हैं। मैं नशा वशा करता हूं नहीं और ना ही नशे का विशेषज्ञ हूं, इसीलिए जो टीवी में देखता हूं या फिर अखबार में पढ़ता हूं वही आप लोग को बता दे रहा हूं, लेकिन अंदर नहीं जाता कि किस तरीके से इंजेक्शन लगाया जाता है और लोगों के अंदर नशा पाया जाता है, ये सब मैं नहीं बता सकता जी। लेकिन इतना जानता हूं कि सीरिंज के जरिए इंजेक्शन जरूर दिया जाता है। मान लीजिए कि अगर 10 लोग की एक कमेटी ऐसा ग्रुप है, एक अच्छा दोस्तों का ग्रुप है, अच्छा क्या ही कहिएगा, नशा ही लेने के लिए तो जा रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ लोग तो ब्रेड पर बाम लगाकर भी नशा ले लेते हैं। ऐसे ऐसे नशड़ियों को भी मैंने देखा है। नशड़ी कुछ भी कर सकते हैं, किसी को कुछ चीज का नशा होता है, किसी को कुछ का, किसी को केवल इश्क का नशा होता है। इश्क का नशा भी पागलपंथी में अगर बदल जाए तो वो भी खतरनाक होता है, लेकिन इश्क का नशा तो फिर भी ठीक है, ये शरीर वाला नशा तो कुछ ज्यादा ही खराब है। कैसा नशा? तो सिरिंज के जरिए नशा ले रहे हैं। नशा अगर ले रहे हैं तो अगर सिरिंज जो आपके शरीर में जाती है, जाने के बाद आपके खून से वो कांटेक्ट में आती है, जब आपके खून के कांटेक्ट में आई तो वो बाहर निकली, आपने नशा तो ले लिया, लेकिन उसी सिरिंज का इस्तेमाल करके, सेम सिरिंज का इस्तेमाल करके अगर किसी और व्यक्ति ने उसी सिरिंज को अपने शरीर में डाला तो कोई नहीं जान रहा है कि जिस व्यक्ति ने पहले सिरिंज का इस्तेमाल किया था उसके शरीर में कौन से बैक्टीरिया हैं, उसके शरीर में कौन सी बीमारियां हैं। एचआईवी एड्स या ऐसे पॉजिटिव अगर केस पाए जाते हैं तो कई मामलों में ऐसा मालूम भी चलता है कि बहुत जब एक्सट्रीम लेवल पे पहुंच जाते हैं तो इसका खुलासा होता है, बहुत लंबे समय तक तो होता भी नहीं। तो फिर अगर आपने लिया कोई भी नशा तो इस तरीके से ये एक के बाद एक के बाद एक उसी सिरिंज का इस्तेमाल करके फैलता चला जाता है, जो कि नशे के जरिए बताया जा रहा है, सिरिंज के जरिए बताया जा रहा है। अब इतनी बड़ी खबर, इतनी बड़ी खबर, इतनी बड़ी घटना, इसके ऊपर कांग्रेस की सरकार हिमाचल प्रदेश की कुछ बोलने को तैयार नहीं है। क्यों भैया? क्या उड़ता पंजाब की जगह क्या उड़ता हिमाचल प्रदेश बनाने का इरादा है? इतने लोग, इतने ढेर सारे लोग अगर एचआईवी एड्स पॉजिटिव पाए जा रहे हैं तो आपकी सरकार को samosa छोड़ करके सिरिंज पर काम करना चाहिए, सोचना चाहिए, देखना चाहिए कि आखिर में ये नशीली पदार्थ आ कहां से रही है। यह बात बिल्कुल सही है कि बहुत सारे आज के देश में युवा हैं जो पहाड़ों पर घूमने के लिए जाते हैं और मनमस्त तरीके से, मनमर्जी तरीके से जा जाके अलग जगह पर रुकते हैं और फिर नशीली पदार्थ की मांग करते हैं, तो वो नशीली पदार्थ आपके राज्य में क्यों मिल रही है? ना जाने कि इसको कौन पहली बार लेता है, ना जाने कि कौन आखिरी बार लेता है। samosa तो फिर भी अगर एक बार छूट गया तो दोबारा लिया जा सकता है, लेकिन अगर नशीली पदार्थ लेने के बाद अगर आप ईश्वर को प्यारे हो गए तो फिर ना जाने क्या होगा। हालांकि एक बहुत बड़े शायर थे, एक बार शायरी पढ़ रहे थे तो किसी ने जब ऐसे वो शायरी पढ़ें तो उनको याद वो कहते थे सुहान अल्लाह माशा अल्लाह, सुहान अल्लाह माशा अल्लाह, सामने बैठे हुए व्यक्ति। तो वो जो शायर थे उन्होंने कहा कि इतनी जोर जोर से ईश्वर को याद मत कीजिए, कहीं अल्लाह ने गलती से अगर आपको याद कर लिया धीरे से, बाकी आप समझदार हैं, समझ सकते हैं। तो samosa छोड़ करके अपनी फालतू चीजों पर ध्यान एकत्रित करके इन सभी चीज को किनारे रख करके इस बात पर भी अमल किया जा सकता है मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी कि आपके राज्य में हो क्या रहा है। इतने बड़ी संख्या में अगर नशीली पदार्थ आपके राज्य में सर्कुलेट हो रही है जिससे लोग एचआईवी एड्स पॉजिटिव हो रहे हैं, तो आपके स्वास्थ्य मंत्रालय को सामने आकर के जानकारी देनी चाहिए कि बताइए कि आखिर में ऐसा क्यों हो रहा है। आपके पुलिस विभाग को सामने आकर के जानकारी देनी चाहिए अगर आपके samosa ढूंढने से उनको फुर्सत मिले तो।
कि ऐसा सिरिंज आ कहां से रहा है, ऐसे ये कम्युनिकेबल डिजीज जो फैल रहे हैं एक से बढ़कर एक के बाद एक के बाद एक इतने लोगों को, वो कहां से आ रहा है। लेकिन करेंगे क्या, पुलिस आधा समय आपका samosa खोज रही है, बाकी जो समय बच रहा है गाय भैंस कुछ को खोज रही है, बाकी जो समय बच रहा है वो मंत्रियों और वीआईपी को सुरक्षा देने में जा रहा है। तो जनता के लिए समय निकाल कब रहे हैं? ये इस देश की विडंबना है, सोचने की जरूरत है। आप लोग सोचते रहिए, फिर मैं मिलूंगा अगली बार अगले नेता को लेकर के, फिर अगर वो अगर कुछ कहते हैं तो। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Mahua Khabar.